Hi guys, welcome back to OptinInfluencers। आप सभी का बहुत बहुत welcome है आज की वीडियो में। आज हम बताने वाले हैं आपको कि बिटकॉइन का प्राइस एक्शन किस तरह से परफेक्टली प्ले आउट किया है। कल जो मैं आपको बता गया था रात में और परसों के लाइव स्ट्रीम में बता गया था, दो जगह बताई थी। मैंने कहा था कि अगर ये ग्रीन बैंड सपोर्ट होल्ड करता है तो डायरेक्टली हम लोग यहाँ इकतालीस सॉरी तिरालीस हज़ार यानी forty three thousand five hundred तक आएंगे बाउंस बैक करने। लेकिन अगर बिटकॉइन का प्राइस यहाँ वाले को तोड़ देता है, जो कि फोर आवर कैंडल में डायरेक्टली तोड़ दिया इसने, और तोड़ने के बाद फिर से एक रीटेस्ट मारा टेस्ट करने के लिए सपोर्ट को फोर्टी वन सेवन हंड्रेड, और यहाँ पर ये अच्छा फोर्टी वन सिक्स हंड्रेड जो भी था मैंने आपको बताया था, यहाँ पर बहुत अच्छा इसने बताया आपको कि भैया हमारा यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, और इसने प्रूफ कर दिया उस रेजिस्टेंस को। अब जैसे ही रेजिस्टेंस प्रूफ हुआ, प्राइस धड़ाम से नीचे गिरा। ठीक, अब क्या हुआ कि ऐसे टाइम पे मैंने खोली थी शॉर्ट पोजीशन, मैं तो मार्केट शॉर्ट करके बैठा था। मैंने आप लोग को भी ये चीज़ बताई थी कि जो ट्रेडर्स हैं परफेक्ट, वो इस चार्ट को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जो अच्छे ट्रेडर्स हैं उनको क्लियरली दिख रहा है ये वॉल्यूम चार्ट है और ये चार्ट बहुत अच्छा प्ले आउट करेगा मेरे ख्याल से भी, आप सबके ख्याल से भी। तो यहाँ से जो शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिली डायरेक्ट थर्टी नाइन पे I think exit करा थर्टी नाइन पॉइंट फोर पे मैंने, और यहाँ से डायरेक्ट तीन कैंडल रेड बनी है और डायरेक्ट स्लिप ओवर के। अब आपको याद होगा कि जो मैंने आपको कल बताया था कि बिटकॉइन का प्राइस जो है वो चालीस हज़ार को होल्ड नहीं कर पाया, ये चीज़ भी बताई थी कल की वीडियो में, कल ही रात की वीडियो में कि चालीस हज़ार कमज़ोर सपोर्ट है, इसको होल्ड करेगा तो नहीं वो तो देखना पड़ेगा, एक दो कैंडल बने पर टूट जाएगा, टूट जाएगा इवेंचुअली। और अड़तीस को आ रहे हैं हम लोग, अड़तीस को आने का मतलब यही है कि थर्टी एट का, का जो हमारा रेजिस्टेंस है वहाँ पर देखो आगे thirty eight thousand five hundred अभी तक हम लोग गए थे, और इस एक एरिया पर अब क्या होना है, अब ये एरिया जो है हमारा ये होल्ड करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि ये एक मंथली हमारा रेजिस्टेंस नहीं सॉरी सपोर्ट है, और इस सपोर्ट को अगर नहीं क्लेम कर पाया तो दिक्कत हो जाएगी। अब देखो यहाँ पर हमारी जनवरी की जो कैंडल क्लोज हुई थी वो हुई थी close thirty eight four thousand thirty eight thousand four hundred के आसपास। हमारी जो फरवरी की कैंडल ओपन हुई थी वो thirty eight four four hundred के आसपास हुई थी। और अब देखो कि अभी भी ये एक लेवल जो है thirty eight thousand five hundred ये क्यों होल्ड किया है, समझने की कोशिश किया करो। ठीक, ये thirty eight thousand five hundred इसीलिए होल्ड किया है क्योंकि यहाँ पर प्राइस मंथली क्लोजेस थे, तो यहाँ पर आने का प्राइस ने एक बाउंस बैक लिया। अब यहाँ से लॉन्ग कर सकते थे आप, thirty eight thousand five hundred से डायरेक्ट लॉन्ग किया, नाइन हंड्रेड तक किया, एक छोटा मोटा स्कैल्प बनाया, मस्त किया। तो इस तरह से चार्ट प्ले आउट किए जाते हैं जिस तरह से मैं प्ले करता हूँ। आप देखो अभी जो मैंने आपको बताया कि प्राइस डायरेक्टली अगर यहाँ पर क्लोज नहीं हुआ तो प्राइस हम लोग धीरे धीरे अड़तीस आएंगे। उसी दिन बताया था जब चार चौवालीस हज़ार तिरालीस हज़ार प्राइस चल रहा था, और जब ये विक बन के नीचे आ रही थी तो मैंने आपको कंफर्म बता दिया था कि क्या होना है, ये एक फेक ब्रेकआउट हो सकता है। लेकिन हालांकि ऑब्वियस सी बात है कोई भी ट्रेडर इतना हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकता अपनी ट्रेड को लेके, तो मैंने आपको दोनों रिस्क बताए थे। अगर इसके ऊपर जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन ये टूटा तो नीचे आएंगे डायरेक्टली। अभी हम लोग स्लिप कर गए हैं और ये लेवल इंपॉर्टेंट है, अभी भी इंपॉर्टेंट है। क्यों? अड़तीस हज़ार का लेवल मंथली क्लोजेस हैं इस इसकी अराउंड, तो ये होल्ड करना चाहिए, ठीक। और मेरे मानने से, मेरे कहने से या फिर मार्केट तो नहीं चलेगी, पर मैं फिर भी देखना चाहूँगा कि बिटकॉइन का प्राइस ये रेड वाले जोन में जहाँ पे अच्छा वॉल्यूम था, प्रायर प्रायर वॉल्यूम था पहले हिस्टोरिकली, तो इस जगह पर वॉल्यूम होल्ड करे प्राइस को, यानी अड़तीस से थर्टी नाइन के अराउंड यहाँ पर प्राइस रुकना चाहिए, मेरे ख्याल से रुकना चाहिए या बाउंस करना चाहिए, फंसना चाहिए। अगर हम इसको तोड़ गए अगर हम इसको तोड़ गए तो धीरे ना धीरे हमको यहाँ ही आना है, यहाँ पर जो आपको पैंतीस हज़ार वाला लेवल है, ठीक। पहले देखो यहाँ पर देखो और इसके नीचे देखो, ये पैंतीस हज़ार का लेवल नेक्स्ट हमारा है। तो मंथली क्लोज में पहला अड़तीस हज़ार के आसपास है, दूसरा चौवालीस हज़ार पाँच सौ है, जिसको मैं पैंतीस ज़्यादा कहना प्रेफर करूँगा। और ये आना बनता है, ये पर्पल वाला जोन है, ठीक। पहले रेड वाला जोन इंपॉर्टेंट था, अब ये पर्पल वाला है। ये होला कि ये पूरा जोन जो है एक्यूमुलेशन जोन है, जहाँ पर बुल्स बेयर्स जो भी हैं वेल्स एक्यूमुलेट कर रहे होंगे, पर ये पर्पल वाला जोन आना बनता है। अगर ये टूट गया अड़तीस से अड़तीस हज़ार दो सौ या तीन सौ से नीचे आ गया प्राइस, तो यहाँ पर हमको देखने को मिलेगी प्राइस की मूवमेंट नीचे तक। अब देखते हैं हम लोग यहाँ पर लूना का चार्ट। आप लूना देखो, लूना यहाँ पर नब्बे तक गया, नब्बे पचानवे गया, और ये सत्तासी का एक सपोर्ट बताया था, टूट गया। लेकिन आया कहाँ, हमारे अस्सी चौहत्तर वाले लेवल पे आया। ये देखो प्राइस चेक करो, अस्सी पॉइंट तीन एक, ठीक, यहाँ पर आया। अभी यहाँ से आने के बाद हल्का सा ऊपर हुआ, फिर अभी फिर नीचे आ रहा है। तो मेरे ख्याल से लूना की जो अभी बाइंग है वो अस्सी से चौहत्तर के बीच में है। और लूना ही एक ऐसा कॉइन है जिसको मैं इसे डंप मार्केट में अभी कह सकता हूँ, वरना मैं आप सबको मना करूँगा कोई भी कॉइन मत उठाना अभी, क्योंकि मार्केट बहुत बहुत ज़्यादा रिस्की फेस में चल रही है अभी, जो दुनिया भर में हो रहा है उसके चल लेकर। तो अस्सी से चौहत्तर वाला लेवल देखना, लूना अगर उठाना हो थोड़ा सा लूना ले लेना, क्योंकि लूना अगर हाथ से निकल गया तो दिक्कत हो जाएगी। साल भर का हमारा ये प्लानिंग करेंगे हम लोग इसके लेकर। तो दूसरा सिक्सटी नाइन सेवेंटी फाइव वहाँ आने का मुझे अभी तो नहीं लग रहा फिलहाल, पहले अस्सी से चौहत्तर के बीच में मुझे अच्छा सपोर्ट दिख रहा है लूना का। रून की बात करें तो रून देखो रिजेक्ट कर गया वहीं से, हमारे अच्छे वाले लेवल से फाइव पॉइंट नाइन से नीचे आ गया। तो रून में आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए बोला था मैंने कल। और मैटिक की बात करें तो मैटिक फाइनली हमारे ग्रीन जोन में आ गया, one point four five one point three three. आपको पता है क्या करना है, इस जगह पर डी सी ए करना है, जितना नीचे जाएगा उतना डी सी ए करना है और आराम से करते रहना है। तो that is all for today's video. I hope आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.